बिना किसी अनुभव के लोगों को हिम्मत दिखाने के लिए एक युवक का अपने कंदो और गर्धन पर साप के साथ खेलना महेंगा पड़ा नाकपुर के इस 21 वर्षय युवक की साप के काटने से मौत हो गई साप को संभालने में कोई अनुभव नहीं होने पर साप के साथ मस्ती करने से एक युवक की चान चली गई नाकपुर्शिले के भिवापुरत तालुका के सोमनाला गाव के 21 वर्षिय श्री राम दहारे की साप के काटने से मृत्य हो गई है 16 नवेंबर को श्री राम ने अपने घर के पास एक चाड़ी में एक जहरिला साप पाया था श्री राम ने उसे पकड़ लिया और लोगों को यह दिकाने के लिए अपने कंदे पर साप के साथ खेलना शुरू कर दिया कि हम कितने सहासे हैं वह कभी गाव का चक्कर लगा रहा था तो कभी उसकी गरदन पकड़ रहा था और कभी उसका हाथ पकड़ रहा था कर लोगों ने साप को दूद पिलाते हुए भी वीडियो बनाया कुछ ने उसे एक सर्प मित्र कहा जबकि अन्य ने उसे भगवान की कृपा कहा